आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर दा हीमालियन स्टेडी येटूब चैनल पर तो देखे इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कुछ महर्पुन सुचनाओं की जो की उत्तर प्रदेश पैट से संबंदि सुचनाओं हैं ऐसे अभ्यारती जिनकी परिक्षा है 15 अक्टूबर और 16 अक्टूबर 2022 में यानि की उत्तर प्रदेश में 2022 की पेटी की परिक्षा तो ऐसे अभ्यारती के लिए महर्पुन सुचनाओं है पहली सुचनाओं आप जानती हैं की 1 अक्टूबर 2022 से पैट के एड्मेट कार्ड आपके डाउनलोड होने शुरू गए हैं और जैसा की आपने एड्मेट कार्ड अपना डाउनलोड कर लिया होगा काफी अभ्यारती ने तो आपने देखा होगा उसमें की काफी अभ्यारतियों की सेंटर काफी दूर गए हैं और जिसमें की फेमेल केंडियेट के भी सेंटर काफी दूर हैं तो ऐसे में काफी समस्या का सामना करना पड़ सकता है तो सीधा कहने का मतना हमारा ये है टीटर पर अभ्यान चला रहे हैं अभ्यार्ती कि सेंटर जो है आपका बहें अधिक्तम पचास किलोमेटर तक जाना चाहिए था क्योंकि जो लड़के हैं बहें किसी ना किसी तरह चले आएंगे लेकिन फिर भी लेकिन जो फीमेल कैंडियेट हैं उनके साथ में कोई रवकी जाएंगे जिससे क्या होगा किसी दूसरे सेंटर पर जो की परिक्षा गेंद्र आपका बनाये गए हैं किसी सहर में बहां पर भीड़ इखटी हो जाएगी तो इस समय जो है टुटर पर अभ्यान चला रहे हैं अभ्यार्ती काफी कि इन सेंट्रों को चेंज किया जाए और ये परिक्षा आपकी उत्तर प्रदेश में होने जा रहे हैं और इसमें इस्वार सबसे ज़्यादा आविदन गए हैं जो पिछले साल आपकी पैट की परिक्षा हुई थी उसमें जो आविदन मांगे गए थे उसमें लगभग ऐसे मानी चले कि 21-22 लाख अभ्यार्तियों ने आविदन किया था लेकिन इस वार जो आपड़ा है 49 लाख के आसपास अभ्यार्तियों ने आविदन किया है और ये पेपर आपका उत्तर प्रदेश में चार सिप्टों में होगा दो सिप्टे आपकी 15 अक्टूबर और दो सिप्टे आपकी होंगी 100 अक्टूबर 22 को और इसके सिलिवस के जो आपको मिला होगा जो आपने डाउनलोड किया होगा उस syllabus के according ही आपकी परिक्षा का जो pattern है आएगा उसमें जो लिखा है कि science पांच नमबर की और राष्टिय आंदुलन पांच नमबर का और इतिहास पांच नमबर का तो इन से सम्मरिती उतने ही कोसंद पूछी आएगी और इसमें जो है लगवग रेजिनिंग और मैट का जो portion है लगवग 25 के आसपार रहेगा और हिंदी पांच या छे नमबर की पूछी आएगी इसमें और इंगलिस भी पांच छे नमबर की पूछी आएगी मतलब कहने का मतलब हमारा यह है कि पूरा जो आपका paper जो बना होगा वहें पूरा syllabus के according तयार किया गया होगा क्योंकि आप लोग जानते हैं अगर आप लोग P.A.T की परिक्षा पांस नहीं कर पाएंगे अच्छे नमबरों से तो आप लोग जो है UP.A.T की किसी परिक्षा में आविदन नहीं कर पाएंगे और आप लोग जानते हैं कि 2021 से 22 तक जो भी भड़तिया निकली है उसमें काफी percentile उपर गया है इसलिए आपको कोसिस एक करनी है कि आपकी जो कोसन है बहें परिक्षा में गलत ना हो जादा अच्छा होंगी जो फारम निकलेंगे UP.A.T से उसमें 90 प्लस मांगे चलिए आप लोग कि आपकी 90 प्लस percentile आपको होना चाहिए तब ही आप लोग जो है आविदन कर बाएंगे और जो भी आपको बता दे कि जो भी आपके पैट के syllabus में दे रखें टॉपिक उनके previous question लगा लीजे किसी भी बुक से आप लोग उसी टॉपिक के जैसे दे रखा है सिंदुघाडी सब्वेता तो सिंदुघाडी सब्वेता के previous set लगाएं बैदिक सब्वेता के set लगाएं इसी प्रकार राश्टी आंदुल के कोई न कोई अब्जेक्टिव भुक से आप लोग सेट लगा लिजी और कम सेखम दो भुकों से प्रैटिस करें अपनी जो प्रैटिस सेट होते हैं जिससे आपको ये परच लिएगा कि आपकी कितनी स्पीड आ रही है तो ध्यान लखें आपकी इस समय जो है काफी अभ्यान चल रहा है ट्विटर पर जो की अभ्यारती चला रहे है उनका सिर्फ ये कहना है कि परिक्षा केंदर काफी दूर बनाए गए है और जो की किसी का सेटर गया है लगभग 130 किलोमेटर दूर तो किसी का 140 किलोमेटर दूर तो ये कहने का मतलब ये है काफी दूर सेटर बनाए गए है जिसके वरे से अभ्यारती ओ काफी समस्य हो सकती है और जो पिछली साल सेटर बनाए गए थे लगभग इतने दूर काफी नहीं बनाए गए थे लेकिन इस वार काफी चेंज किया गया है लेकिन आपको बता दें कि चेंज करने का मेन अधार था जो स्वालवर गेंग जो सकरी रहता है उसको रोकने के लिए क्योंकि कुछ अभ्यारती ऐसे भी होते ही जो परिक्षा सेंट्रों पर काईना के जो है अपनी सेडिंग कर लेते हैं इसको रोकने के लिए यह है यूपी टेपल से ने यह है प्लान किया है तो ध्यान नखियें अपनी बड़ी आतरीके से त्यारी करें आप लोग और ताकि आपको जो आगामी लेकपाल भरती है और 55 साहक की भरती भी आएगी और काफी भरतीया मिलेंगी आपको यूपी टेपल से जिसमें आप लोग आविदन कर पाएंगे जब आपके नमबर अच्छी होंगे तो अच्छी से बेपण दें आप लोग बड़ी आतरीके से त्यारी करें आप लोग ताकि आपको सब्बलता मिले तो इसी प्रकार की वीडियो देखते रही है हमारे इस चैनल के माध्यम से और वीडियो को लाइक करना ना भूले और जो लोग नई हो बहें सब्सक्राइब करना ना भूले बीडियो को पूरा बीडियो सुनने के लिए धन्यवाद